आपको अगर ये तीन फीचर यूज करना नहीं आया है तो पिक्सल टैप पर इन फीचर जब भी एरड्रोप होने वाला है न हो सकता है आपको कुछ भी देखने के लिए ना मिले इसके अलावा ये वाला ओप्शन और इसमें जो करेक्टर्स है न ये आपके पास अधिक से फीचर देखने के लिए मिल जाते हैं इन फीचर को आप कैसे यूज कर सकते हैं क्योंकि ये फीचर को आप यूज नहीं करेंगे तो इन फीचर हो सकता है काफी अच्छा एरड्रोप आप मिस कर दे रिसेंटली तो लिटरली आपके मुह में मिठाई पकड़ा दिया है बट म अब बात करते हैं हमारे वीडियो की टॉपिक पे सो सबसे पहला इस टेप पे आपको पिक्सल टैप को ओपन कर लेना अपने टेलिग्राम में जैसे ही आप ओपन कर लेंगे फास्ट लिग कुछ ऐसा आपको देखने के लिए मिलेगा सबसे पहले आपको आपका जो यूजर वो सेलेक्ट कर लेना है उसके बाद में आपकी जितनी भी एज है वो आप यहां टाइप करेंगे उसके बाद में आप अपनी कंट्री सेलेक्ट करेंगे एंड यहां पर आपको आपकी जो भी है आप यहां पर क्लिक कर सकते हैं जैसे मैं आपर कुछ भी सेलेक्ट कर लेता ह उसके बाद में सेव करूंगा अब आप कहेंगे रिंकु भाई यह सब खरने की क्या जोर रहता है देखो आपको यहाँ पर लेवल दिख रहे होंगे जैसे यह 6 लेवल है आपको पता होगा ना दस लेवल वालों को कितना अच्छा एलड्रॉप मिला है तो अगर आप यह सभी कंप्लीट नहीं करेंगे ना तो लेवल जब आप इंक्रीज करेंगे ना तो यह कंडिशन बोलेगा कि भाई यह सब कंप्लीट करके आओ तब ही हम आगे बढ़ने देंगे क्योंकि यह एक गेमर की आईडी है तो यह जरूरी है जैसे ही आप उसको सेयो कर लेंगे भार आए है कि भाई total आपने कितने विन किये थे अंड कितने आपने defend किये है और कितने battles आपके number of थे उसके बाद में कितना आपने जो fund यह सिंपली वो लोस्ट किया है टोटल विन आपने कितना किया है और जो profit and loss ratio था वो आपका क्या था तो यह basic चीज़े है भार आएंगे उसके ब लिखा ही देता है एक्स पांच गुना एक्स थी गुना एक्स दो गुना अब यहां पर यह क्या है देखो सोटा सा पोटली मिला ना आपको तो एक दिन के लिए बड़ा पोटली मिला तीन दिन के लिए और बहुत बड़ा पोटली मिला तो साथ दिन के लिए यानि कि आपको जितना ये मिल रहा है ना reward, ये total जितना आपका axion लिखा है ना उतना गुना हो जाएगा, पांच गुना हो जाएगा, मतलब total split आपकी पांच गुना हो जाएगी, तो reward भी आपको इतना ही fast मिलेगा, अब ये कहां मिलता है, तो वो भी मैं आपको थोड़ी दिर में explain करूँगा, उसके बाद में है level, level increase करने के लिए आपको बहुत सारे steps follow करने पड़ता है, आपके daily income minimum जो भी criteria वो होनी चाहिए, उसके बाद में आप जो combo बनाते हैं वो आपके एक limit होनी चाहिए, अब यहाँ पर आप view task पर अगर click करेंगे, तो आपको क्या-क्या achieve करना है, वो यहाँ देखने के लिए मिलेगा, अगर आप यह नहीं करेंगे तो level आपका बढ़ेगा नहीं, जैसे मैं दो और game जीत लूँगा, तो फिर यहाँ पर मैं आसानी से आगे अपना जो level है वो upgrade कर पाऊँगा, उसके बाद मैं आपके wallet में जितने भी points हों में वो दिखाए देंगे, यह tokens नहीं है, ध्यान रखेगा, और यह 5 token है, आपको जो pics मिलता है, वो dashboard पर मिलता है, वो आपके claim करने होते हैं, और फिलाल इनों ने airdrop किया है, तो यहाँ आपको banner देखने के लिए मिलेगा, मैं already claim यहाँ पर कर चुका हूँ, जो NFT है basically वो claim करनी है, जो कि 25 तारिक को शाम को 5.30 बजे होगी, उसको कैसे claim करना है, वो video आपको इसी video के description में मिल जाएगा, नीचे अब आपको काफे सारे option मिलते हैं, पहला option है invite का, आप यहाँ पर link अपने friends को share कर सकते हैं, जैसे वो join करेंगे, आपको 2000 यहाँ points मिलेंगे, अगर premium ले रख़ा है telegram का, तो 10,000 मिलेंगे, next option बहुत important है, यह है fights का, fights कैसे करते हैं, उससे पहले आपको यह पता होना चीए, कि आपको यहाँ characters कैसे buy करने हैं यह, तो आपको buy new pet का option मिलेगा, यहाँ आप click कीजिएगा, उसके बाद में आपको यहाँ पर buy for coins का option मिलेगा, अब मेरे पास coins है ही नहीं, क्योंकि मैंने बहुत सारे पहले से pets भाई कर रखे हैं, तो मेरी limit तो बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है, मुझे बहुत सारे coins से ही है, लेकिन मैं चाहूँ तो stars से भी खरीद सकता हूँ, पैसे से, लेकिन मैं पैसे करच नहीं करूँगा, क्योंकि मैं already काफी सारे खरीद चुका हूँ, उसके बाद में कुछ ऐसे आपको जो bought या pets देखने के लिए मिल जाएंगे, अब buy तो कर लिया, यहीं तक नहीं रुखना, आपको maximum जितना हो सकता है अपग्रेड करना है, जैसे कि आप देखेंगे, मैंने कितनी levels तक यहाँ पर अपग्रेड कर रखे हैं, 49-49 levels तक मैंने अपग्रेड कर रखे हैं, जिसको भी अपग्रेड करना चाहते हो, आपको जस्ट उसके उपर आना है, यहाँ अपग्रेड के उपर क्लिक करना है, नीचे आपको level up का option मिलेगा, और जितनी भी points चाहिए होंगे वो दिखाई देगा, जस्ट आप उसके पर क्लिक करेंगे तो उसका जो level है वो अप हो जाएगा, अब जैसे कि मेरे पास यहाँ पर coins खतम हो चुके हैं, जैसे इस cover कर लूँ में, यह है पहला steps, आपको pets buy करने हैं, upgrade करने हैं, second step है, यहाँ पर game खिलना है, अगर आपके friends हैं, तो invite कर सकते हैं, random वाले option पर क्लिक करेंगे, थोड़ी दिर wait करना है, कोई भी एक game आपका connect हो जाएगा, किसी के साथ में भी, and यहाँ पर जो circle आता है न, just आपको fast fast tap करना है, जहाँ पर भी आपको circle दिखाई दिता है, जितना अधिक आप यहाँ पर fast tap करेंगे, उतना ही आपके लिए best रहेगा, try करूँगा कि मैं इसको win करूँ, at least अभी भी मेरा ठीक है, उनका 40% बचा है, and मैंने हाँ पर miss कर दिया, I think अभी यहाँ पर जो मेरे win करने के chances है, I think मैं जीत जाऊँगा, क्योंकि मैंने last में hit कर दिया, next option है rewards का, और यह option आपको use करना है, combo कैसे बनाते हैं, नहीं पता है, आप steak पी देखिए, कितना बड़ा amount steak पर लगा हुआ है, combo बनाने के लिए, आपको कुछ steps follow करने होते हैं, जो characters है न, उनको एक खाली स्तान में, आपको number Y number set करने हैं, अब आपको पता कैसे से लेगा, कि कौन सा first में आएगा, तो मैं अपने telegram में ये share करता हूँ, जैसे आज का है, सबसे पहले मुझे यहाँ पर इसको first number पर डालना है, उसके बाद में मुझे यहाँ पर इसको डालना है, उसके बाद में मुझे इसको डालना है, जो maximum reward था, वो मैं claim करूँगा, claim के ओपर click करूँगा, अगर earn वाले option पर click करूँगा, and सब को redeem करूँगा, तो आप देखेंगे, मेरे पास लगबग 16 million जो points वो हो चुके है, next option इन्होंने काफी interesting जोड़ा है, जो कि spin का है, आपको here to spin buy करने का option मिलता है, daily आप click करेंगे, जि double hits का मुझे मिला है, जब मैं game खेलूँगा, तो यह मेरे खाम आजाए का कोई दिकत नहीं है, बट अगर मुझे 2X, 3X का कुछ ऐसा मिल जाए, तो जो points मैं earn कर रहा हूँ उसमें मुझे फाइदा मिलेगा, बट I think आज ऐसा कुछ मिलने वाला नहीं है, मुझे ऐसा लग रह तो फिर मुझे उसकी अनुसारी जो reward है वो मिलते, तो कुछ यह basic से feature है, जो कि आप pixel tap पर use कर सकते हैं, और सेम कुछ ऐसे ही feature आपको pixel verse dashboard पर मिलते हैं, जिनको कैसी use करने हैं, उस video का link आपको इस video के description में मिल जाएगा,